हेलो फ्रेंड्स, VB Garden में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करूंगी आपसे इस वीडियो में गर्मियों के कुछ ऐसे परमानेंट flowering plant जिनको आप इस समय लगा सकते हैं और ये ऐसे प्लांट होंगे जो परमानेंटली हमारे गार्डन में बने रहेंगे और साल भर इनमें फ्लावरिंग भी होती है। इस तरह के बहुत सारे प्लांट होते हैं जो हर सीज़न में फूल देते हैं, तो वही आज आपसे इस वीडियो में मैं शेयर करूंगी। तो आइए देखते हैं कौन से हैं ऐसे प्लांट जो हर सीज़न में फूल देते हैं, तो वो आपको इस समय लगाने चाहिए अपने गार्डन में। जितने भी प्लांट आपसे शेयर करूंगी ये सभी मेरे पास हैं और मैं अपने एक्सपीरियंस से बताऊंगी। तो सबसे पहला प्लांट है देखिए ये जूफोरबिया मिली। जूफोरबिया मिली मेरे पास बहुत सालों से है और दो तीन अलग अलग टाइप में है। तो ये जो प्लांट है, जैसे अभी सीज़न मार्च का, अप्रैल अप्रैल मंथ का, अभी अप्रैल मंथ आने वाला है, तो ये सीज़न इसका पीक सीज़न होता है फ्लावरिंग का। तो और देखिए मेरे जो प्लांट है इस समय पूरे फूलों से भरे हुए हैं, मगर ये एक ऐसा प्लांट होता है जो परमानेंटली हमारे गार्डन में बना भी रहता है और साथ में आ, साल के हर सीज़न में इसमें फूल आते हैं, चाहे सर्दी हो, गर्मी हो, बरसात हो, तो इसमें हर सीज़न में फूल आते हैं। तो अगर आपको ऐसा कोई कम केयर में चलने वाला प्लांट चाहिए जिसमें हर सीज़न में फूल भी आएँ, तो ये प्लांट आप लगा सकते हैं। नर्सरी पर ये आपको पचास रुपये तक आसानी से मिल जाता है और कटिंग से भी लग जाता है। नेक्स्ट प्लांट है हाइब्रिड हिबिस्कस। वैसे हिबिस्कस में बहुत सारे डिफरेंट टाइप होती हैं, मगर जो हाइब्रिड हिबिस्कस होते हैं गमले में लगाने के लिए बेस्ट होते हैं, क्योंकि इनकी हाइट छोटी ही रहती है और साथ में ये प्लांट जो है नर्सरी पर आसानी से किसी भी सीज़न में ये मिल जाते हैं और इनमें साल भर फ्लावरिंग होती है। इनको ज़्यादा धूप की भी ज़रूरत नहीं होती है और ये प्लांट जो है हर रंग में आपको नर्सरी पर देखने को मिल जाता है। मेरे पास भी इसके तीन चार अलग अलग कलर हैं। नर्सरी पर इसका जो प्राइस है साठ से लेके सौ रुपये तक ये मिल मिलता है नर्सरी पर। तो देखिए मेरा भी ये प्लांट एक डेढ़ साल पुराना है, इससे इतनी ही इसकी हाइट रहती है, इससे ज़्यादा ये हाइट में नहीं रहता है। इसको आप दस इंच के गमले में, आठ इंच के गमले में, बारह इंच के गमले में आसानी से लगा सकते हैं और साल भर इसमें फ्लावरिंग होती है। नेक्स्ट प्लांट देखिए डाइंथस है। डाइंथस का इस समय पीक सीजन है फ्लावरिंग करने का और डाइंथस भी एक ऐसा परमानेंट flowering plant है जो आपको बहुत ही कम प्राइस में नर्सरी पर सर्दी के सीज़न में देखने को मिलता है। और इस समय भी अगर आप नर्सरी पर जाएं तो ये आसानी से आपको पंद्रह बीस से लेके पच्चीस रुपये तक आसानी से मिल जाता है। इसमें बहुत सारे अलग अलग कलर भी होते हैं और ये प्लांट परमानेंट होता है। जब बहुत ज़्यादा गर्मी हो तब आप इसको ऐसी जगह रखिए जहाँ सुबह के एक दो घंटे की इसको धूप मिल जाए और बरसात के पानी से भी बचाना है। और ये परमानेंटली हमारे गार्डन में बना भी रहता है और इसमें फ्लावरिंग भी चलती रहती है। तो ये इस समय आप इसको नर्सरी से ले सकते हैं अगर आपको ये अच्छा लगता है साल भर फ्लावरिंग के लिए। ये भी एक बहुत ही अच्छा flowering plant है। मैंने देखिए बारह इंच के गमले में चार अलग अलग प्लांट लगा रखे हैं और सब में जो है बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। नेक्स्ट प्लांट है देखिए ये बहुत सारे इसमें फूल खिलते हैं और ये है मधुमालती। मधुमालती एक बेलनुमा प्लांट होता है और आजकल इसमें एक ऐसा प्लांट भी आ गया है जिसको आप गमले में लगा के एक प्लांट के रूप में भी ग्रो कर सकते हैं और इसमें एक साथ बहुत सारे फूल खिलते हैं। ये भी जो है समर परमानेंट flowering plant है और इसमें जो है पूरा साल फूल आते रहते हैं। जब तक बहुत ज़्यादा ठंड नहीं आ जाती तब तक इसमें फूल आते ही रहते हैं और एक साथ बहुत सारे फूल आते हैं। इसके फूलों में थोड़ी थोड़ी खुशबू होती है और आसानी से किसी भी सीज़न में ये नर्सरी पर आपको देखने को मिल जाता है मधुमालती। इस प्लांट है जो सारा साल फूल देता है तो देखिए देसी और हाइब्रिड बिंका। बिंका इस समय आप इसको सीड से भी ग्रो कर सकते हैं, नर्सरी से प्लांट भी ले सकते हैं और देसी में आपको दो तीन कलर ही मिलेंगे और देखिए हाइब्रिड में आपको बहुत सारे अलग अलग रंग मिलते हैं और ये सीड से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। अगर आपको इस समय सीड मिलते हैं तो सीड से भी ग्रो कर सकते हैं और नर्सरी पर प्लांट भी आपको इसके जो है छोटे प्लांट सीडलिंग जो है पाँच दस रुपये की मिल जाती है और थोड़ा सा बड़ा प्लांट जो है आपको बीस पच्चीस रुपये का आसानी से डिफरेंट डिफरेंट कलर में देखिए इस तरीके से बहुत सारे इसमें कलर होते हैं और ये भी एक ऐसा प्लांट होता है जो साल भर हमारे गार्डन में बना भी रहता है और फ्लावरिंग भी इसमें होती रहती है। सिर्फ इतना ही ध्यान रखना होता है जब बरसात का सीज़न आए तो थोड़ा सा बरसात के पानी से बचाना होता है इसको और धूप में रखना होता है चार पाँच घंटे की धूप में। next प्लांट है ये है जट्रोफा। जट्रोफा भी एक ऐसा परमानेंट कम केयर में चलने वाला प्लांट होता है जिसमें सारा साल फ्लावरिंग होती है। ये भी जो प्लांट है देखिए गमले में बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करता है। मेरा देखिए ये प्लांट गमले में दो तीन चार सालों से लगा हुआ है और इसमें हर साल इस तरीके से फ्लावरिंग होती है और इसकी फ्लावरिंग जो है हर सीज़न में होती है। जब बहुत ज़्यादा ठंड होती है तब भी इसमें थोड़े थोड़े फूल आते ही रहते हैं। गर्मियों में तो इसमें बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग होती है। ये प्लांट नर्सरी पर भी आपको दो तीन अलग अलग रंगों में मिल जाता है और ये कटिंग से भी बहुत ही आसानी से लग जाता है। चार पाँच घंटे की धूप में आप इसको रख सकते हैं। next प्लांट है जिसको आप अपने गार्डन में लगा सकते हैं सारा साल फ्लावरिंग के लिए। तो देखिए ये है बोगनविलिया। बोगनविलिया देखिए आपको हर रंग में मिलता है। बोगनविलिया में बहुत सारे अलग अलग रंग होते हैं और ये आसानी से आपको नर्सरी पर किसी भी सीज़न में मिल जाता है और इसमें हर सीज़न में फ्लावरिंग होती है। इतना ही होता है कि आपने इसको अच्छी वेल ड्रेन मिट्टी में, खाद वाली मिट्टी में लगाना है और पाँच छः घंटे की धूप में रखिए और इसको बहुत ज़्यादा पानी नहीं देना होता है। जब इसकी मिट्टी अच्छे से सूख जाए तब आपने इसको पानी देना है, वो भी कम मात्रा में देना है। मगर जब तक इसमें फूल नहीं आ रहे हैं तब तक इसको कम पानी देना है। जब इसमें फ्लावरिंग हो जाए फिर आपने इसको पूरा पानी देना है और धूप में रखना है। तो ये देखिए प्लांट बहुत ही अच्छे से इसमें फ्लावरिंग होती है और टाइम टू टाइम आपने इसको फर्टिलाइज़र देना है। मेरे पास भी देखिए बहुत सारे अलग अलग कलर के बोगनविलिया के प्लांट हैं। मैं इनको पूरे दिन की धूप में रखती हूँ और जब इसमें फ्लावरिंग नहीं होती है कम पानी देती हूँ। जब फ्लावरिंग हो जाए फिर पूरा पानी देना है इनको। next प्लांट है देखिए पेंटास। पेंटास भी एक ऐसा flowering plant होता है जो समर फ्लावरिंग flowering plant है, साथ में परमानेंट है और इसमें भी आपको बहुत सारे अलग अलग रंग मिल जाते हैं और इसमें भी जो है मार्च से लेके दिसंबर तक, जनवरी तक फूल आते रहते हैं और एक डेढ़ महीना छोड़ के इसमें बाकी सारा साल फूल आते रहते हैं। और देखिए इसमें ड्वार्फ और टाल दोनों टाइप होती हैं और ये भी आपको हर रंग में देखने को मिल जाता है। प्राइस की बात करूँ तो ये आपको पचास रुपये तक छोटा प्लांट आसानी से नर्सरी पर देखने को मिल जाता है और ये भी एक परमानेंट प्लांट है। और देखिए इसमें भी एक साथ बहुत सारे फूल खिलते हैं छोटे छोटे फूल होते हैं, एक पूरा बंच बनता है। जैसे एक्जोरा के फूल होते हैं, वैसे ही इसके छोटे छोटे फूल खिलते हैं। सारा साल फूलों के लिए देखिए आप इस प्लांट को भी लगा सकते हैं। ये है गोम्फरीना। गोम्फरीना भी आपको देखिए इस तरीके से पिंक, रेड और इस तरीके से रानी कलर में मिल जाते हैं, जो डार्क पिंक या मैचंटा कलर जिसको बोलते हैं। ये भी एक ऐसा प्लांट होता है जो सीड से ग्रो हो जाता है। नर्सरी भी दस पंद्रह रुपये का, पच्चीस रुपये तक को ये मिल जाता है। और ये भी सारा साल फूल देने वाला प्लांट होता है। हर सीज़न में इसमें फ्लावरिंग होती है। ज़्यादा अच्छी फ्लावरिंग वैसे इसमें समर सीज़न में ही होती है, मगर सर्दी के सीज़न में भी इसमें फूल आते रहते हैं और जब इसके फूल खिलते हैं तो महीना दो महीने प्लांट पे बने रहते हैं। जब सूख जाएँ आप उन्हीं से नए प्लांट ईजिली बना सकते हैं। सूखे हुए फूलों से बहुत ही आसानी से इसके नए प्लांट हमें मिल सकते हैं। बहुत ही अच्छा flowering plant है। दो तीन या चार घंटे की इसको धूप चाहिए होती है, वेल ड्रेन मिट्टी चाहिए होती है, जिसमें आप अच्छे से खाद डाल के इसको लगाइए तो फिर बहुत सारा इसमें फ्लावरिंग होती है। next प्लांट है, देखिए ये है जरबेरा। जरबेरा भी एक परमानेंट flowering plant होता है जिसमें सारा साल फूल आते रहते हैं और ये जो प्लांट है ज़्यादा फ्लावरिंग, जैसे अभी जो सीज़न चल रहा है फरवरी, मार्च, अप्रैल तक इसमें बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग होती है और थोड़े थोड़े फूल इसमें सारा साल ही आते रहते हैं और एक बार आप इसको नर्सरी से ले आएँ, इस समय ये आसानी से आपको नर्सरी पर देखने को मिल जाता है और फिर इसकी जड़ों से ही इसके नए प्लांट निकलते रहते हैं। इसमें देसी और हाइब्रिड दोनों तरह के प्लांट मिलते हैं। प्राइस की बात करूँ तो ये जो ये रेड वाला आपको दिख रहा है, ये देसी टाइप होती है इसकी। ये प्लांट आपको पचास साठ रुपये का मिल जाएगा। जो हाइब्रिड होता है वो थोड़ा सा महँगा रहता है। next प्लांट है देखिए पर्पल हर्ट। पर्पल हर्ट भी एक बहुत ही खूबसूरत सा flowering plant है जिसमें सारा साल फूल आते रहते हैं। आप इसको धूप में रखिए, अगर आप इससे फ्लावरिंग लेना चाहते हैं तो आप इसको दो तीन घंटे की धूप में रखिए तो कलरफुल लीफ के साथ इसमें जो है फ्लावरिंग भी होती रहती है और ये भी एक परमानेंट प्लांट है। खूबसूरत पत्ते तो होते ही हैं इसके और इसमें फूल भी खिलते रहते हैं, मगर गर्मियों में इसमें ज़्यादा अच्छी फ्लावरिंग होती है तो इसको भी आप लगा सकते हैं। खूबसूरत पत्तों के साथ फ्लावरिंग भी इसमें होती रहती है। और next प्लांट है देखिए अपराजिता। अपराजिता भी एक ऐसा प्लांट होता है जो सीड से ग्रो हो जाता है और नर्सरी पर भी इसके प्लांट जो है मिल जाते हैं डिफरेंट डिफरेंट कलर में। ज़्यादा रंग जो है ये नीला कलर जो जो ब्लू कलर है यही देखने को मिलता है नर्सरी पर। तो इसमें सिंगल और डबल पेटल दोनों के फ्लावर प्लांट आपको नर्सरी पर मिल जाते हैं और इसमें भी सारा साल फ्लावरिंग होती रहती है। ये एक बेलनुमा प्लांट होता है, मगर कटिंग प्रूनिंग करके आप एक बुशी प्लांट के रूप में आप इसको गमले में भी ग्रो कर सकते हैं। देखिए मैंने भी इसको इस तरीके से गमले में भी ग्रो किया हुआ है।
next plant है देखिए कनेर का। तो कनेर एक ऐसा प्लांट होता है जिसके पत्ते पूरा साल हरे भरे बने रहते हैं और पत्ते भी इसके बहुत ही कम झड़ते हैं और इसमें थोड़ी थोड़ी फ्लावरिंग जो है पूरा साल ही होती रहती है और मार्च से लेके अक्टूबर नवंबर तक इसमें बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग देखने को मिलती है, मगर थोड़ी थोड़ी फ्लावरिंग इसमें पूरा साल होती रहती है और इसमें कलियां भी बनती रहती हैं। तो कनेर में भी आपको हाइब्रिड देसी दोनों तरह के प्लांट मिल जाते हैं और इसमें कलर भी बहुत सारे होते हैं। है कोई भी मौसम हो इसमें फूल आते ही रहते हैं। तो ये है श्रिम्प प्लांट। श्रिम्प प्लांट कम धूप में चलने वाला प्लांट होता है। सर्दी के सीज़न में आप चाहे इसको पूरी धूप में रख सकते हैं, पर गर्मी के सीज़न में इसको ज़्यादा धूप में नहीं रखना चाहिए। तो इसमें फिर सारा साल फूल आते रहते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह के और भी बहुत सारे प्लांट होते हैं जिनमें सारा साल फ्लावरिंग होती रहती है, वो मैं आपसे कभी नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगी। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगेगा इसको लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो thank you friends video को देखने के लिए। वीडियो आपको कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा और फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय, हैप्पी गार्डनिंग।